हुआ है हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक एलेगर है मैं मनोविकार सेक्ष्रोग सम्मोहन और वेसंद मुक्टी तग्य हूं महाराष्ट में आकोला में प्रैक्टिस करता हूं पिछले 35 साल से आज का विशे मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं डॉक्टरों की उपर हमला जिम्मेवार कौन क्या होता है कि डॉक्टर जो विक्ति बनता है न वह कम से कम 12 स्टेंडर के बाद में 10 से 12 साल पढ़ाई करने के बाद में वह प्रैक्टिस शुरू करता है या नुक्री पे लगत है उसका कल्चर बनता है वह एक सॉफ्ट टार्गेट है वह ऐसा कोई वाइलन्स और अग्रेशन इसमें बिल्यू नहीं करता उसका एजुकेशन है वैसा होता है अपिर होता गया है कि लोग जो आते हूंके तरफ पेशेंट लेके तो वह कहां कि होंगे उनका एजुकेशन क है कुछ पता रहता नहीं उनको मालू होता है डॉक्त्र होता है अफ्या कोद्य होता एक जुक्त करेदा रहता है नहीं और मेरे पास पूरी लिपे लिपे ये फिछले कुछ महीन में वाइस के लें emerging के भीजुने कि लिपर क्वाइध कर सा लड़का उसको पकड़े गया कि उसने उपर मतलब डॉक्टटर की उपर हमला किया 2016 की बाते मॉंबई में देज बेंगाल में वे ऐसा हो गया कि कुछ लोग आये उंको जल्दी से जल्दी इलाज करना था उनके रिलेटिव के उपर और वो गन लेके डॉक्टर के आंग के उपर चलेगी कि जल्दी हिलाज करो डॉक्टर रोहन मामुंकर का तो पता ही है धुले सिविल हॉस्पिटल में कि बहुत ही बूरी तरह उसकी पिटाई हो गई उसको मारा गया और मॉब ईगनम आ गया उनके आांक के उपर उनको बहुत बोट बुरी तरह उनको मारा गया फिर नासिठ सिविल हॉस्पिटल में तीन लोगों के ऊपर एक ट्रइनी डॉक्टर एक Committee कल अवीश oikeG उनके ओफर हमला किया अग्यां कि पेशेंटक उनका ट्व की मर गया करका। कि डारोए थाथेडक प्लियू ऐखटेट्ट डाक्ट्र है वह सायनल ऑसुस्पिटल में। उसके उपर हमला किया गया क्योंकि एक साथ साल का किन्नी डीसिस का पेशन्ट जो है उसके जीवित को धुआ हो गया उमर गया तो उसके लिए उसके उपर हल्ला हो गया एक गौर्णमेंट मेडिकल कॉलेज और रंगाबाद वहां एक और्थोपेडिक जुनियर रेसिदेंट के उपर पिछले कुछ मेने में हमला हुआ फिर कार मेडिकल और ये कार मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल कोलकता में पेशन्ट के रिलीटिव ने हमला किया क्योंकि पेशन्ट मर गया करके और नाइट के जो डॉक्टर थे उनके उपर हमला किया गया डॉक्टर नियार देस लोग एकदम आके तूट पड़े उसको हमला किया उसको मारा मतलब उसके उपर एसल्ट किया गया एक प्रेगनन लीडी डॉक्टर केरला में 2016 में 2016 की बाते प्रेगनन लीडी डॉक्टर थी उसके उपर हमला किया गया अभिशेक सींग करके SSKM होस्पिटल कोलकता का है तो यह जैंजने लौक्टर उसके उपर 30 लोगों में हमला किया एक स्रीजगनना Темपल-पूरी में संत वहां के मैंने धिकनर कम Meansमे उन्होंने डॉक्टर के उपर हमला किया ओटिश्याध इस्पिटल ओगिशने क्रिटिकल के लेकर रेडिशन में लाइगा था एक रीडी त्म्टेन कितने सारे इंसिदेंट मेरे पास में पूरी लिस्ट है किसे कितने सारे इंसिदेंट हुए कि जिसमें डॉक्टर लोगों के ऊपर पेशेंट के रिलेटिव ने हमला किया अब हम यह देखना है कि ऐसा क्यों होता है और इसलिए जिम्मेवार कौन है क्या है कि डॉक्टर और प इस साथ जूटे की नहीं जल एक बार वेटी बन कुरा गया डॉक्टर की असुसियेशन में ऊचे तो कुले दमाखना भी एक साथ में बन करेंगी नहीं पर आरोप दाखिल करना या मतलब एफ आयर दाखिल करना अरोपतर दाखिल करना और डॉक्टरों का नाम लेकर उन्हें गलत किया यह इलाज नहीं किया ऐसा करना पुलिस के उपर दबाव डालके यह होता है और फिर इसलिए डॉक्टर पेशन्ट के बीच में बहुत बड़ी अलकोछ शराब लेके आते हैं वह पेशञतissimo कि दिव फैसलिट एंप वाय्लच होता है कि यह रात अगर दो भजाने के बाद में दृब वह ऐस स्टेवी नहीं लेकर जाना बोलता है या वो दॉक्ट्टर उसका स्पेशलीस्द नहीं है कर गे वह ना बोलता है तो उसके उपर हमला किया जाता है वह उस्पिटल में मतलब वह ओसी सुविधा ही नहीं है पेशनकों खराएन आ हास्पिटल में बेड़्सिद divorce नहीं है इसमें हुआ कि डॉक्टर फिर सम्झो भर्ती भी किया दाखिल भी किया तब ही डॉक्टर यह देखते हैं कि वह इसकी पूरी जाच कर लो कि कल कुछ कम जाना हो गया तो अपने पास में सब इन्विस्टिकेशन तैयर होना क्योंकि आशकल तो ऐसा है कि कुछ भी होगा तो भी मतलब पूरा पेशन का पूरा इन्विस्टिकेशन किया जाता है ताकि डॉक्टर अपनी वाज़ो सेफ करना जाता है कल कुछ हो गया तो पैसे होना तो कभी आपनी पास में रात को कोई पेशेंट आगा तो में तो साइके टुआड दू हूँ मगर चेस्पेन में मेरे पास करना जिरूरी रात में कुछ कम ज्यादा हो तो इतले फिर जाना investigation करना पड़ता है क्योंकि patient के जीवित को कुछ हो गया तो हमला हो जाएगा या कुछ doctor के ऊपर दोशा रूप doctor देखते कि नहीं अपने वाजु सेफ करो तो इसमें नुकसान किसका है इसमें नुकसान यह हो रहा है कि patient की treatment cost बढ़ते जा रहे हैं बहुत बड़ी cost बढ़ते जा रहे है क्योंकि अभी कोई risk लेना ही चाहता नहीं कोई risk लेंगा नहीं अभी और फिर थोड़ा भी हो गया थे फिर लोग करने के लिए बोलते हैं कि कभी कभी patient ही बोलते हैं कि हमारा पूरा टेस्ट कर लो हम तयार है और जैसा मैंने मेरे पहले वीडियो में कहा कि जो कूल patient है और cold patient है वो तो डॉक्टर के पास में मतलब डॉक्टर इसे सेकंड कंसल्टर पहला को ने गूगल तो गूगल पे जाते हैं सर्च करते हमको क्या तकलिफ हो इसके बर दवा कोंसे भी डॉक्टर के पास में आएंगे और बोलेंगे चलो अभी बोलो क्या करना है तो इसमें डॉक्टर एक receiving side में रहता है और specially रात में ज्यादा होता है मतलब रात में हमले ज्यादा होते हैं एक बार भी ऐसा हमला हो गया तो डॉक्टर को मांसिक आगात हो जाता है डॉक्टर को खुद को emotional breakdown हो जाता है और वो उसको face करना पादा है क्योंकि वह आगे जलके इ डॉक्टर इतने ओर कॉश्चास हो गया भी तो फिर उसमें होता गया है कि सब ऐसा तो है मतलब यह तो सब patients उनकी रेट्यूस करते ही है अब और रहे क्योंकि पेशेंट की ज्यादा है ज्यादा फी लेते हैं अब ज्यादा फी किसको बोलेंगे आप जैसे motivational speakers जो है अब हमन लेते हैं एक कोर्स करने के लिए या कुछ counseling है उसमें भी एक से दो लाख रुपे लेते हैं तीन घंटे का चार घंटे का प्रोग्राम होता है और वह प्रोग्राम में सम्झें हम पार्टिसिपेट करते हैं तो उसकी फीद दो तीन तीन लाग चार चार लाग होती है तो जो लाग हो या कोई corporate में जाता है motivational speaker या एक दिन का कोई प्रोग्राम लेता है पुब्लिक का तो पांस सी छे लाग रुपे वह उसकी चार्ज करता है तो डॉक्टर की फी ज्यादा है ऐसा तो बोलना मुश्किल है पर फी ज्यादा किसको बोलेंगे आप 200 रुपे भी हो दिये ह क्योंकि वह उसका intellect बेशता है मतलब बुद्धी intelligence वह बेशता है और डॉक्टर जब तक काम करता है मतलब जब तक वह काम करेगा जितना समय काम करेगा उतना समय का उसको पैसा मिलता है वह उसकी बुद्धी देता है उसका समय देता है और उसके exchange में उसको पैसा मिलता है त क्योंकि अभी हॉस्पिल जब चालू करता है न कोई डॉक्टर तो वहां शॉपएक लगता है वहां सब प्रकार के टैक्सिस लगते है इवन कंजुमर फोरूम में भी डॉक्टर के खिलाफ अभी पेशन्ट जा सकता है कंजुमर में क्या है कि कंजुमर मतलब गिराइक और माल या बेचने वाला बेच वाल या लेवाल तो कंजुमर मतलब पेशेंट यह कंजुमर ऐसा गॉर्मेंट ने बोला हुए शॉपएक का लाइसन्ट का लाइसन्ट है प्रफेशनल टैक्स है प्रविडेंट फंड से ग्रेटीट एंपलेशनी पढ़ती है इंकम टैक्स है फिर बायमेडिकल वेस्ट उसके शी देनी पड़ती है कितने कम से कम 15 या 16 अलग अलग प्रकार के टैक्सेस और लाइसन्स मिला के दॉक्टरों को वह रखना पड़ता है उसका सब डाकुमेंटेशन रखना पड़ता है क्योंकि वह एक अभी गवर्मेंट बोलती है कि बिजिनेस पाहिकलेशन है और डॉक्टर मैंने पता किस दॉक्टर सॉन या और ऑच और चेक करना हाँ भी पोड़ता है तो उसको एंपड़ाइस कितने मतलब मैनेजमेंट सब्सकार को देखनी है पेशंट की सब्सक्राइब करनी कि आ हैं यह इधर लोगों ने बोला कि नहीं यह hospital यह business है और सब तरह के taxes doctor के उपर लगाए हुए, doctor को free hand नहीं है अभी, पहले कैसा था, पहले doctor भगवान था, doctor ने किया वो final था, doctor के उपर कोई हमला नहीं होता था, doctor के उपर कोई cases नहीं होती थी, आज कहीं भी जाओ doctor के उपर काफी सारी cases चलो है, क्यों doctor उससे भी वो कि बिल देने के समय वो प्रॉब्लेम कर देते हैं बिल देते नहीं है लोग मतलब ऐसा होता है कि जब मेरे पास में पेशेंट आता है तो पेशेंट और उसके रिलेटिव उस समय हाथ जोड़के खड़े रहते हैं भगवान है डॉक्टर आप बस कैसा भी करो जान बचाओ इस कि लोगों के पास में मेडीकल टीटमेंट के लिए इसे कोई प्रोवीजन नहीं लोगों के बातवी प्रोवीजन है कि अपने बेश्रीण को पैसा है इंसुरोंस कहांगे इत्त ही ठरीक खरच lady holiness बीसे को बहुति हो जाता है ऐसे सारह पर एक तो डिनायल अफ एड्मिशन मतलब डॉक्टर बोलता है मेरे पास में एमीशन अभी यह होंगी नहीं मैं इसका रिलाज कर boa नी मैरे पास में फैसिलीटी पास में इतनी कोई ज्यादा सेक्यूरिटी नहीं कि मैं सेक्योर करूँ पेशन्ट को या उसकी केर में ले सकता नहीं इसलिए वो ना बोलता है और फिर उसके उपर हमला किया जाता है अभी है मैंने इसलिए विडियो तैयर किया फेशन्ट लोगों का इसमें प्रभधन हो रात में कोई पेशन्ट आ गया तो डॉक्टर पोलता है कि मैं अभी इलाज करूंगा नहीं मेरे से होता नहीं कभी-कभी ता ऐसा हो जाता है हमारे मित्र मजाक मजाक में बोलते कोई अलग-अलग सिटी के कि कभी रात को हाट का पेशन्ट हाट का मतलब दिल का दोर्य वाला पेशन्ट आ गया ना और कहीं पेशों करूं तो फीजिशन्स गोलते हैं मतलब उनके Lynnanga magie तो कोई फोई भी फोन उठाया तो भोड़ाइब नहीं दॉक्टर विमार है क्यों कि उनको फी नहीं लगता है कि रात को इसका एलाज करें और कुछ हो गया तो भी अपने अपने जाना को खत्रा हो जाएगा नुकसान किसका हो रहा है नुकसान को पेशन्ट लोगों का हो रहा है लोगों का यहां फिर स्पेशलिस्ट यह सुपर स्पेशलिस्ट एवलेबर आट को भी रहेंगा निए वह जुनियर डॉक्टर इलाज करेंगे यह फिर वो जाएंगा गॉर्मेंट होस्पिटल में जहां इतना जाना बरण है काम का कि वहां फिर किर कितनी होंगी पताने तो मेरा यह कुछ नहीं करेंगे को कुछ भी होगा तो भी कुछ होंगा नहीं इतनी डॉक्टर को एशुरंस रहा तो एक फ्री हैंड से डॉक्टर उसका इलाज करना मतलब कर सकेगा और फिर इसमें पेशन्ट का ही फायदा है क्योंकि डॉक्टर शान्ति से दिए डॉक्टर के पीछे है डॉक्टर को प्रेशराइस किया डॉक्टर को डर है तो इसमें पेशन्ट का एंच्छा हुंगा नहीं पेशेंटर्ब किया जाएगा या प्र किस्टी wavelengths अपनी से अससी चैरह Selena कि जहां में एसी कि ऐसा वाता और अम्रेटि करो कि कोई भी डॉर्फ अपने हां को मरने देगा कि रहता है है कि तो उसके लिए चितने 2 शाबदर है ऐसे लोगों को लगता है मैं समझता हूं कि रिलीटिव भी जवाबदार है दोने जवाबदारी से काम किया तो पेशन का लोगों को यहीं सेफ एंड फ्री हैंड देंग यह तो पेशन लोगों का फायदा होंगा इसे मेरी नमर विनन्दी है मेरा चैनल उसका जरू सब्सक्राइब करो और होस्पिटल अकॉल हमें कि जहां मतलब बिना रिलेटिव के पेशन हम रखते हैं जाहां रिलेटिव हमारे प झाल झाल